दोस्तो नमस्कार मैं कर्णल अजय सीओ अजय एस्टो मानिक्रू फर्स्ट ग्लोबल एस्टो फनाइस डिजिटल चैनल से आपसे मुखातिव होता हूँ दोस्तो आज के इस एपिसोड में हम दक्षिन अमेरिका के प्रमुख देश अर्जन्टाइना के उपर बात कर रहे हैं आने वाले दो महीने क्या संभावनाए मौसम को लेकर अर्जन्टाइना में हो सकती है गौर्टलब है अर्जन्टाइना को कोई भी देश अंदेखा नहीं कर सकता क्योंकि प्रमुख फसलों का केंद्र अर्जन्टाइना माना जाता है यादि हम वियूनेस आयर्स की बाह से जो खबरे निकल रही हैं उसके उपर आज हम चर्चा कर रहे हुए हैं दिसंबर 2021 के मद्दे के बाद अर्जन्टाइना के प्रमुख करशी उत्पादक छेत्र में शुष्क और मौसम से प्रभावित हो रहे हैं और यह इस्थिती अगावी मार्च महने तक के मद्दे तक बनी रहने की संभावनाएं जताई जा रही हैं ब्यूनिस आइस ग्रेंज एक्षेंज ने ये आशंका विक्त की है कि इस संभावित मौसमी इस्थिती के वज़े से सीजन 2021-22 में मक्का और सोविन जैसी फसलों के उत्पादन को व्यापक खानी की संभावना हो सकती है गौरतलब है कि वर्ष 2021 की दूसरी चमाई में बरसात के बाद इस दक्षिन अमेरिका देश को लानीना मौसमी चक्र के दुश प्रभावों का प्रभाव जहिलना पड़ रहा है देश के प्रमिक क्रशी उत्पादक छेत्रों में बरसात में कमी दर्ज होई है एक मंतली रिपोर्ट को भी हम देखें जो जिसके अंदर अनाश एक्षेंज ने का है कि मकी और सोयाबी दोनों को संभावित उत्पादन में काफी हाथ तक आगामी फरवरी महिने में होने वली बरसात पर निर्बर होगा और फरवरी के अंदर महतापूर्ण जो परिवर्टन हो सकते हैं उससे पूरे वर्ल्ड उसको बहुत बारिकी निजरों से देखेगा एक्षेंज ने चेतावनी देते वे ये भी का है कि देश लानीना मौसमी चक्र के दोहरे अध्याई का सामना कर रहा है इसलिए देश में बरसात फिर से शुरू होने से अगामी मद्द मार्स तक देरी हो भी सकती है और यदि ऐसा हो जाता है तो औसत उत्पादक्ता को हनी हो सकती है एक्सचेंज ने एक अनुमान जटाया था की अर्जेंटाइणा में मखी का रिकाओड उत्पादन पांच दश मलव साथ शुने करोंटन और सोयब इन चार दश मलव 4번 चार शुने करोंटन का उत्पादन हो सकता है यदबी अभी तक उसमें उत्पादन में कोई संशोदन नहीं किया है लेकिन खरा मौसम के कारण अवे अपने पूर वनुमानों को कमी की कर्मी भी कर सकता है दोस्तो बहुत महतवपूर्ण होगा मक्का और सोयबीन के उत्पादन प्रतीकूल मौसम के कारण किसानों के लिए सोयबीन की सामाने से देरी की जैने वाली बुवाई में भी मुश्किल आ सकती है और यही वज़ा है कि सोयबीन का संभावित विजाई छेतरफल खट सकता है ब्यूनिस आयर्स ग्रेन सेक्षिन ने यहां तक का है हम दोहरी मौसमी परिस्तितियों से जोज रहे हैं वर्ष की वर्तमान अबधी की दरश्टी से ये काफी ऐसा मानने हैं इससे उत्पादन के लिए चुनोती खड़ी हो सकती है उत्तर पक्षिम अर्जिन्टाइना में पानी की कमी या इसकी अधिक्ता जैसे इस्तिति से के सासात तापमान भी अत्यादिक वहां पर उच्चा बताया जा रहा है दोस्तों ये बहुत महतवपूर्ण इसलिए भी होगा कि एक तरफ रवी के जो उत्पादन और सीट्स सबसे महतवपूर्ण सर्सों के उत्पादन में लगातार तेजी की बात की जा रही है क्योंकि सर्सों की बिजाई इस सीजन में लगबख 24 प्रतीशत अधिक बिजाई का छेतर माना गया है लेकिन राश्ट्री और अंतराश्ट्री परिस्थितियों में फसल आने तक बहुत परिवर्तन आएंगे फसलों की बिजाई का छेतर फल भारत में बढ़ रहा है विदेशों में घट रहा है मौसम की लगातार चिंताएं पूरे विश में फैलती जा रही है इसके जिम्यदार हम स्यम है क्लोवल वार्मीन की लगातार अंदे की मौसमी चक्रक के अंदर लगातार ऐसा मानेता निशित रुप से एक बड़ी परिशानियों का सबब बन सकता है दोस्तों आपको याद होगा साउग्ष मानसून का जो अगरी मनुमान हमने आपको जुलाई महने में दिया था वो अक्सरत सत्ते साबित हुआ इसके अतरिक अब भी हमने अपने अनुमान व्यक्त कर दी हैं आने वाले दो से तीन मेने के अंदर क्या संभावना होगी दोस्तों ये सारे एपिसोड्स हमारे इस चैनल पे मौजूद है याद रखेगा विश्व का पहला एस्ट्रो फनैस डीजिटल चैनल जो आपको हर आगामी घटना का पूर्व विशलेशन कर आप तक अपनी बात पहुचाता है दोस्तों याद रखना कि भारतिय पद्दती का जो है प्रचलन सद्यों से हमारे देश में रहा है और इसका पूर्व आकलन सत्य साबित होता है दोस्तों लगबग पिछले तीन सो सालों से इस विद्या को बहुत परेशानियों का सबब छेट धेलना पड़ा है विदेशी आकरमन कारियों के लगातार हमले हमारी संस्क्रिती हमारी भाषा हमारे ग्यान विग्यान पर लगातार हमलों से हमारे देश के अंदर बहुत नुक्सान हुआ है लेकिन कहा जाता है कि आप स्रश्टी के कोक में किसी भी चीज़ को पून नस्टन नहीं कर सकते में पुराया है और लगातार अन्वेंशन और विशलेशन खोज रिसर्च इसमें की है और इसका लाइव एक्जामपल्स हर बार हम आप तक पहुचाते हैं इसका मात्र एक उद्देश ये है कि भारतिय विद्याओं का की शक्ती उसकी सटी किता उसके विशलेशन की जो संस्कृती भारतिय विध्या और भारतिय विज्यान को संरक्षन करने में हमें सहोग प्रदान करते हैं अपितू आपका एक छोटा सा लाइक और छोटा सा शेयर निशित रुप से हम भारतियों को अपनी विद्या की ताखत का परीचे पूरे विश्ग को देने का एक मौका मिलता है दोस्तो यदि अभी तक आपने चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है बिल्कुल सस्क्राइब करना ना भूलें बैल आइकन यानि घंटी के निशान को टैप करना ना भूलें ताकि हर नोटिफिकिशन आप तक सबसे पहले पहुचे और एकम हैत्वपुन बात ये सब आपकार से भी जानकारी कर सकते हैं All the very best, good luck, happy trading